नमस्कार, UPSC current affairs programme में आपका स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे। भारतीय cough syrup से Uzbekistan में मौतें हो रही हैं। Uzbekistan के स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक भारतीय firm Marion Biotech पर गंभीर आरोप लगाया है। दरअसल भारतीय firm Marion Biotech द्वारा बनाई गई खांसी की दवाई Doc-1 Max से 18 बच्चों की मौत हो गई है। Uzbekistan के स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार बच्चों को श्वास की काफी गंभीर बीमारी थी। मृत बच्चों ने Doc-1 Max cough syrup का अत्यधिक मात्रा में सेवन किया था। आपको बता दें, वास्तव में Doc-1 Max syrup और टैबलेट ठंड से बचने की दवा है। चूंकि इस दवा का मुख्य घटक पैरासीटामोल है, इसलिए कुछ दवा विक्रेताओं और माता-पिता ने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना ही ठंड से बच्चों को बचाने के उपाय के तौर पर इस दवा का इस्तेमाल कर लिया था। Uzbekistan के स्वास्थ्य मंत्रालय की प्रारंभिक पड़ताल में पाया गया है कि Doc-1 Max syrup में ethylene glycol है। यह एक ऐसा पदार्थ है जो cough syrup में मौजूद नहीं होना चाहिए। यह पदार्थ विषैला होता है और पंचानवे प्रतिशत सांद्र विलयन का लगभग एक से दो मिली प्रति किलोग्राम रोगी के स्वास्थ्य में गंभीर परिवर्तन कर सकता है। यह भी सामने आया है कि मृत बच्चों ने दो से सात दिनों के लिए घर पर दिन में तीन से चार बार ढाई से पाँच मिलीलीटर दवा ली, जो कि बच्चों की दवा की मानक खुराक से काफी अधिक है। फिलहाल Doc-1 Max दवा के टैबलेट और सिरप को Uzbekistan में सभी जगहों पर प्रतिबंधित कर दिया गया है। साल 2022 में ही gambia के एक भारतीय firm के cough syrup से छियासठ बच्चों की मौत हो गई थी। इस कंपनी के cough syrup में diethylene glycol और ethylene glycol के अस्वीकार्य स्तर पाए गए थे। भारत सरकार ने इस मामले की जांच के लिए एक कमेटी का गठन भी किया है। इसके साथ ही कुछ दिनों पहले ही nepal ने भी who के मानक का पालन नहीं करने वाली सोलह भारतीय दवा कंपनियों पर बैन लगा दिया था।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.